अस्सलामुअलैकुम once again, welcome to my channel Ultra Graphics. आज हम Isometric टेक्स्ट जो है डिज़ाइन करेंगे illustrator में, अल्फ़ाबेटिक जी, और किस तरह से करेंगे, कैसे करेंगे, वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को SCRIBE कर लें और साथ में bell icon को प्रेस कर लें ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। ऑलराइट, वेलकम बैक। यहाँ पे सबसे पहले उसके लिए मैं टाइप टू ले लेता हूँ। शॉर्टकट की इसका टी है, आप चाहें तो कीबोर्ड से टी प्रेस करते हुए भी इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज़ यहीं से भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। नाउ यहाँ पे मैं कैप्स लॉक ऑन करके जी प्रेस कर लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ से सिलेक्शन टूल की मदद से इसको मैं स्केल अप कर लेता हूँ। याद रखिएगा, जब भी आप कोई टेक्स्ट या ऑब्जेक्ट स्केल अप करते हैं, ठीक है, उसका साइज़ बड़ा करते हैं, तो हमेशा शिफ्ट प्रेस कर लीजिए। अगर आप सेंटर से ही अगर आप उसको स्केल अप करना, करना चाहते हैं तो उसके साथ शिफ्ट के साथ आपने प्लस आर प्रेस करके रखना है। तो यहाँ से मैं इसको सेम ऐसे ही जिससे मैंने अभी आपको बताया, तो इसको मैं स्केल अप मैंने कर दिया और यहाँ से मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ से आप देख लीजिए कि मैंने सेलेक्ट जो है टेक्स्ट कौन सा लिया है, ठीक है, मेरिट प्रो लिए सैम्पल है, ठीक है, और यहाँ से मैंने इसको बोल्ड करके रख लिया है। ऑलराइट, नाउ यहाँ पे अभी ये एक टेक्स्ट फॉर्मेट में है, आ, तो इसके लिए मैं सबसे पहले इसको रोटेट कर लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको अगला स्टेप बताता हूँ। उसके लिए यहाँ से आप सबसे पहले इफेक्ट में जाएँ और थ्री डी एंड रोटेट, हाँ, यहाँ से प्रीव्यू ऑन करके रख, रख लें ताकि आपको पता चले कि जो आप यहाँ पे सेटिंग्स कर रहे हैं वो आपको इजीली यहाँ पे दिखे। तो यहाँ से मैं Isomatric टॉप पे कर लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ से और किसी किस्म के किसी भी एंगल को यहाँ से आपने नहीं छेड़ना, पर्सपेक्टिव बिल्कुल ज़ीरो ही रहने दीजिए, शेडिंग नो शेडिंग, ठीक है, और बस जस्ट आपने इसको ओके कर देना है, ठीक है। नाउ ये स्टेप जो है क्लियर हो चुका है आइसोमेट्रिक्स डिज़ाइन का। उसके बाद यहाँ से आपने इसको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है, आ, लेकिन आप इस, इस चीज़ को नोट कर लीजिए कि ये अभी एक टेक्स्ट फॉर्मेट में है, ठीक है। अगर आप इसको कोई भी आप टेक्स्ट दे देते हैं जैसे कि ए, तो आप पीछे देख सकते हैं कि ये साथ ए भी टाइप हो चुका है। तो अभी यहाँ पे, यहाँ पे ये बेसिकली टेक्स्ट फॉर्मेट में है, तो इसको मैं करना चाहता हूँ ऑब्जेक्ट फॉर्मेट में, ठीक है, ऑब्जेक्ट में इसको मैं लाना चाहता हूँ। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ से ऑब्जेक्ट में आता हूँ और एक्सपेंड अपीयरेंस में आके इसको क्लिक कर लेता हूँ। अब आप देख सकते हैं कि ये एक ऑब्जेक्ट में है, लेकिन यहाँ पे एक और प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे इसके साथ ऑटोमेटिकली एक मास्क भी क्रिएट हो जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से आ, अगर आप जब कलर इसमें आप पुट करते हैं आई ड्रॉपर की मदद से, तो ये इस मास्क में भी जो है ड्रॉप हो जाता है, लेकिन मुझे इस तरह से नहीं चाहिए। उसके लिए मैं क्या करूँगा, ऑब्जेक्ट एंड एक्सपेंड, ठीक है, राइट क्लिक कर लें, अनग्रुप कर लें। अब आप कहेंगे कि ये अनग्रुप हो गया मास्क, ऐसा नहीं है। अगर आप इसको सिलेक्ट करके डिलीट करते हैं तो ये ओवरऑल डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो मैं इसको कंट्रोल ज़ी करके अनडू करता हूँ, ठीक है। उसके लिए आप एक, आपने काम करना है कि इसका जो मास्क है उसको रिलीज़ करना है। कैसे करेंगे, यहाँ से राइट क्लिक कर लें, ठीक है। चाहे तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं रिलीज़ क्लिपिंग मास्क। अगर आप चाहें तो इसको सिलेक्ट कर लें और ऑब्जेक्ट पे आएँ, ठीक है, क्लिपिंग मास्क के ऑप्शन में आए और यहाँ से आप रिलीज़ कर सकते हैं। इसका शॉर्टकट, जो शॉर्टकट की है आर प्लस कंट्रोल सेवन, ठीक है। आप चाहें तो शॉर्टकट की मदद से भी इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। सो नाउ मैं यहीं से कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, इसको सिलेक्ट करना है और जस्ट डिलीट करना है, ठीक है। और ये जो हमारा जो एक जी जो है अल्फ़ाबेटिक जो है ये सिलेक्ट हो गया है, मगर ये ऑब्जेक्ट में है, ठीक है, फिल में, यानी इसका स्केल अब जो है बिल्कुल सेम ऐसे ही जिस तरह से मैंने पहले कहा था कि शिफ्ट प्लस आल्ट प्रेस करते हुए इसको स्केल करना है। ऑलराइट, यहाँ पे कुछ सेटिंग्स करनी है और ताकि मैं आपको बता सकूँ कि मज़ीद इसमें और क्या कुछ करना है। यहाँ से लाइन टूल ले ले, ठीक है, और थोड़ा सा ये काम बारीकी वाला है, आप इसको थोड़ा सा जूम करके यहाँ से शिफ्ट प्रेस कर लीजिए, ठीक है, और यहाँ से एंकर पॉइंट से नीचे तक ले आइए, ठीक है। नाउ यहाँ से मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और स्ट्रोक पे जाके इसको मैं आ, इसका कलर मैं कुछ डिफरेंट से ले लेता हूँ क्योंकि ब्लैक और ब्लैक में ये नज़र नहीं आ रहा, तो इसके लिए मैं जैसे यहाँ से येलो ले लेता हूँ, ठीक है। ऑलराइट, यहाँ से मैं जूम कर लेता हूँ अगेन फिर से सेम ऐसे ही यहाँ से यहाँ तक। ऑलराइट, और यहाँ से भी सेम ऐसे ही, परफेक्ट, ठीक है। याद रहे कि आपने शिफ्ट प्रेस करते हुए आपने ये लाइन ड्रॉ करनी है, अदरवाइज़ हो सकता है कि ये टेढ़ी हो जाए लाइन। यहाँ पे, ठीक है। ऑलराइट, अब आपने क्या करना है, इनको जस्ट सेलेक्ट करना है, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद आप पाथ फाइंडर टूल पे आ जाएं और डिवाइड करते हैं। अगर आप को ये पाथ फाइंडर टूल नहीं मिल रहा तो विंडो में आएँ, ठीक है। विंडो में आने के बाद आपने यहाँ पे पाथ फाइंडर जो पैनल है उसको आपने ऑन कर देना है। इसका शॉर्टकट की shift control plus F nine, ठीक है। यहाँ से आपने इसको ऑन कर देना है, तब जाके आपको ये पैनल दिखेगा। उसमें आके आपने पाथफाइंडर जो पैनल है उसमें आके आपने डिवाइड कर देना है, ठीक है। उसके बाद इसी पे राइट क्लिक कर लीजिए और इसको अनग्रुप कर लें, ठीक है। तो ये जितने भी मैंने जो पार्ट्स मैंने यहाँ पे बनाए थे यानी कि लाइन की मदद से, वो डिवाइड हो चुके हैं और अलग-अलग पार्ट्स में मुझे मिल चुके हैं। नाउ अब इनको मैंने क्या करना है, जस्ट यहाँ से सेलेक्ट करना है, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आई ड्रॉपर टूल लेना है, ठीक है। शॉर्टकट की इसका आई है, आप चाहें तो आई प्रेस करके भी इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज़ यहीं से भी आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ और ये जो आ, मैंने पहले से ही कलर इसमें रखा हुआ है ग्रेडियंट में, आ, यहाँ पे इसको मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं कि इसमें ऑटोमेटिकली कलर जो है इसने ड्रॉप कर दिए हैं आई ड्रॉपर ने। अब मैनुअल तरीके से इसकी थोड़ी सी सेटिंग करनी है, मतलब ये कि इसमें जो ग्रेडियंट है वो हमने ख़ुद इसको एडजस्ट करना है अपनी ज़रूरत के तहत। तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। इसको थोड़ा सा स्केल अप कर लेते हैं और यहाँ से मैं जी प्रेस करते हुए इसका जो ग्रेडियंट है वो मैं यहाँ से मैं इसको स्ट्रोक जो है हटा लेता हूँ और यहाँ से फिल को मैं ऑन कर लेता हूँ। सेम ऐसे ही यहाँ से भी मैं इसको अपनी ज़रूरत के तहत जो मेरी रिक्वायरमेंट है इस डिज़ाइन की आइसोमेट्रिक्स, उसके तहत मैं इसको एडजस्ट करूँगा। ऑलराइट, यहाँ तक तो हमारा जो Isomatric जो अल्फ़ाबेटिक जो जी डिज़ाइन है वो हो गया है क्लियर। अब यहाँ पे मैं कुछ एक थोड़ा सा इसमें मज़ीद रियलिस्टिक लुक लाने के लिए एक और छोटा सा काम कर लूँ। यहाँ पे मैं एक सर्कल ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। ये थोड़ा सा दूर होगा तो इसलिए जाहिर सी बात है इसका साइज़ भी मैं छोटा कर लेता हूँ, थोड़ा सा इसको छोटा कर लेते हैं, ठीक है। ऑलराइट, यहाँ पे मैं इसको ओवरऑल जितने भी हैं इन सबको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और आई ड्रॉपर टूल की मदद से शॉर्टकट की आई यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे ये जो ग्रेडियंट है इस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ और ये सारी जो कलर्स हैं ऑटोमेटिकली इसमें ड्रॉप हो चुके हैं। नाउ सेम ऐसे ही इसको भी आ, इसका लेकिन स्ट्रोक ऑफ करना है। आ, इन सबको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से और यहाँ से इसका स्ट्रोक ऑफ कर लेता हूँ, ठीक है।
आ, इसको भी मैनुअल तरीके से मैं इसको एडजस्ट करूँगा, यहाँ से शॉर्टकट की जी ग्रेडियंट का, ठीक है। यहाँ तक तकरीबन ठीक है। और यहाँ पे बस आ, इसका जो बैकग्राउंड है वो एडजस्ट करना है। उसके लिए मैंने शॉर्टकट की एम यानी रेक्टेंगल टूल, ठीक है, यहाँ से भी आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, शॉर्टकट की इसका एम है। तो यहाँ से मैं इसको यहाँ तक इसको ड्रैग कर लेता हूँ, ठीक है। इस पर राइट क्लिक कर लें, अरेंज पे आएँ और सेंड टू बैक कर दें, ठीक है। ऑलराइट, यहाँ पे आके फिर से अगेन आई ड्रॉपर टूल लेना है, इस पर सेलेक्ट कर लें, ठीक है। ये फुल वाइट नहीं है, इसीलिए मैंने इसको इस कलर को मैंने सेलेक्ट किया था, इसको चूज़ किया था ताकि मैं इसका बैकग्राउंड क्रिएट कर सकूं इसी कलर पर। ऑलराइट, यहाँ तक जो है हमारा Isomatric जो है डिज़ाइन जो जी हमने क्रिएट किया था वो तकरीबन बन चुका है। लेकिन इसमें जो मैंने यहाँ पे समझ लीजिए ये जो बॉल्स मैंने यहाँ पे बनाए हैं इसको थोड़ा सा शेडो देना है। जाहिर सी बात है कि ये तो बन गया, लेकिन ऐसा लगता है जैसे कि ये एक एयर में है, हवा में। तो मैंने इसको समझ लीजिए ऐसे बनाना है जैसे कि ये बैठा हो। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, जाहिर सी बात है इसका शेडो बनाऊँगा। उसके लिए मैं यहाँ से एक सर्कल ले लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ से कुछ भी नहीं करना, बस आपने यहाँ से इसको जो वाइट कलर है, ठीक है, इसको वाइट ही रहने दें और जो अपेसिटी है इसको बिल्कुल ज़ीरो कर दें और यहाँ पे आके रिवर्स कर दें, ठीक है। इसको आप बिल्कुल नीचे ले आए और यहाँ पे आके एडजस्ट कर लें, ठीक है। यहाँ पे इसको राइट क्लिक करें, अरेंज पे आके फ्रंट पे कर लें। सेम ऐसे ही इन सब के नीचे मैं बिल्कुल ऐसे ही इसको अरेंज कर लूँगा और इसी पे आके राइट क्लिक कर लें और फ्रंट कर लें। ऑलराइट, ये हो गया है तकरीबन डन, लेकिन थोड़ा सा इसको मज़ीद इस तरफ कर लेते हैं, ठीक है जी हाँ। तो ये हमारा जो है डिज़ाइन बन गया है। इसको मैं साइड पे कर लेता हूँ।
ऑलराइट, सो ये हमारा आइसोमेट्रिक्स डिज़ाइन जो है कंप्लीट हो चुका है। आ, मैंने जो इसमें कुछ चीज़ें आप लोगों को समझाई हैं, आई होप कि समझ आ गई होंगी कि किस तरह से इसको मैनुअल तरीके से एडजस्ट करना है, क्योंकि काफ़ी बारीकी से करना पड़ता है, क्योंकि जब ये ग्रेडियंट आप जब इसकी एडजस्टमेंट कर रहे होते हैं तो जाहिर सी बात है ये मैनुअल तरीके से करना होता है। ऑटो तो इसमें कोई सिस्टम है नहीं कि जिसके ज़रिए से ये ख़ुद फिक्स हो जाए और ये एक लुक हमें ला के दे। तो आई होप कि ये tutorial आप लोगों को बिल्कुल पसंद आई होगी, एंजॉय भी की होगी, और अगर अच्छी लगी प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक कर लें, channel पे अगर नए हैं तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर लें और साथ में bell icon को भी प्रेस कर लें, ठीक है। दोस्तों में शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। Thank you.